नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। तो बात कुछ ऐसी है कि इस सरकार ने Bharat के संसदीय और संवैधानिक इतिहास के एक landmark को विनायक दामोदर सावरकर के साथ political intent से जानबूझकर जोड़ दिया है। एक नए संसद भवन का उद्घाटन एक खुशी का अवसर है, लेकिन साथ ही ये एक ऐसी घटना भी है जो स्थापित करती है कि भारतीय लोकतंत्र और संस्थाओं को किस तरह से इस सरकार ने खोखला कर दिया है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि मौजूदा संसद भवन पुराना था और इसके लिए बहुत मरम्मत और रेनोवेशन की आवश्यकता थी। इसके अलावा अगले डीलिमिटेशन के बाद संसदीय सीटों की संख्या में एक्सपेक्टेड वृद्धि के बाद पुराना भवन छोटा पड़ जाता। जैसा कि आप जानते हैं, 2002 में इस प्रक्रिया पर 2026 तक एक रोक लगा दी गई थी। मैं इस समय इसके बारे में और डिटेल्स में नहीं बात करूंगा क्योंकि वो सब्जेक्ट बिल्कुल अलग है, लेकिन मैं निश्चित रूप से ये बताना चाहूँगा कि इस समय जब भारतीय अर्थव्यवस्था कोविड 19 महामारी के कारण हुए नुकसान से उबर नहीं पाई है, तब नया संसद भवन बनाने की कोई अर्जेंसी नहीं थी। पहला बिंदु, ये स्पष्ट है कि नया संसद निर्माण का फैसला कुछ स्पेक्टेकुलर कंस्ट्रक्ट करने के विचार से लिया गया था। सब जानते हैं, जब नींव रखी जाती है और इमारत का उद्घाटन किया जाता है तो प्लाक्स पर नेता का नाम एच किया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नए संसद भवन का अभी उद्घाटन और दिसंबर 2020 में भूमि पूजन करने का निर्णय कॉन्स्टिट्यूशनली प्रॉब्लमैटिक है। पहली इनकंसिस्टेंसी संविधान के आर्टिकल 79 के कारण है। उसमें लिखा है, there shall be a parliament for the union which shall consist of the president and two houses. इसके बाद संसद के दोनों हाउसेस का वर्णन है। संविधान का ये आर्टिकल स्पष्ट करता है कि संसद के फंक्शनिंग और मैनेजमेंट में प्रधानमंत्री के कार्यालय या फिर ऑफिस का कोई रोल नहीं है। प्रधानमंत्री head of the council of ministers या सदन के नेता होते हैं। इसके अलावा व्यक्तिगत रूप से संसद में कोई पोजीशन नहीं होती है उनकी।
अब बात करते हैं अन्य पॉइंट्स पर। उद्घाटन के तमाम occasions होने के बावजूद मोदी सरकार ने सावरकर birth anniversary ही क्यों चुना? क्या इसलिए तो नहीं कि 28 मई जवाहरलाल नेहरू के अंतिम संस्कार का दिन भी है? जब सावरकर की बात आती है तो उनके जीवन और उपलब्धियों के बारे में कई विवादास्पद बातें हैं। पहला है, क्या वे वास्तव में इतना बहादुर थे कि उन्हें अभी भी वीर या फिर स्वतंत्र वीर कहलाना योग्य है? हिंदुस्तान के राष्ट्रीय आंदोलन में उन्होंने कब, कहां और कैसे अपनी वीरता का प्रदर्शन दिया था? 1931 में सावरकर ने अपने बचपन के दिनों पर एक निबंध लिखा था। उस समय उनकी उम्र 48 वर्ष की थी और अंग्रेजों ने उन्हें रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में कैद कर दिया था। सावरकर ने लिखा था कि बचपन के दौरान उनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा क्रांति से प्रभावित थी। बहादुरी मुसलमानों के विरुद्ध व्यक्त हुई। 1894-95 में बॉम्बे और पूना में हिंदू मुस्लिम दंगों के बारे में अखबारों में रिपोर्ट्स पढ़े उन्होंने और उससे इंस्पायर हो गए। इतिहासकार विनायक चतुर्वेदी ने अपनी किताब Hindutva and violence, V D Savarkar and the politics of history, उसमें उन्होंने सावरकर को कोट किया है। I gathered together my young friends and decided to make a reprisal for this national insult, and what can be better way to do this than to march upon the only deserted mosque outside the village gate. The batch of boys, nay, heroes, aged between 12 or 13, proceeded one evening to storm the mosque stealthily according to the mode of guerrilla warfare. There was, of course, no one in the mosque. ये थी उनकी बहादुरी। सावरकर एकेडमिक रूप से ब्राइट थे और कॉन्टैक्ट्स बनाने में माहिर। उसकी वजह से उन्हें इंग्लैंड जाने के लिए स्कॉलरशिप मिली। वहां उन्होंने लॉ की पढ़ाई की और इंडिया हाउस में रहे, जिसे एक राष्ट्रवादी श्यामजी कृष्ण वर्मा ने स्पॉन्सर किया था। लंदन में सावरकर ने एक्सटेंसिवली लिखा। 1906 से 1910 के बीच उन्होंने तीन पुस्तकें लिखी, कई अखबारों में लेख, निबंधों की एक श्रृंखला और newsletters, सब कुछ लिखा इन्होंने। इसके अलावा वे राजनीतिक रूप से भी सक्रिय थे लंदन में। उन्होंने एक क्रांतिकारी संगठन का गठन किया, अभिनव भारत समाज।
काफी हद तक सावरकर ने मदन लाल ढींगरा को प्रेरित किया जब उन्होंने 1 जुलाई 1909 को British soldier officer Curzon Wyllie की हत्या की। हत्या ने राष्ट्रवादी भारतीयों को झकझोर कर रख दिया और इसकी निंदा करने के लिए एक सभा आयोजित की गई, पर वहाँ सावरकर ने इसका विरोध किया, निंदा प्रस्ताव का। गांधी जी के लिए हत्या Bharat के उद्देश्यों के लिए हानिकारक था। गांधी के अनुसार ढींगरा का एक्शन एक कायर का था। उन्होंने इंडियन ओपिनियन मैगजीन में लिखा, Mister Dhingra himself is innocent. The murder was committed in a state of intoxication. It is not merely wine or bhang that makes one drunk. A mad idea also can do so. Gandhi ji का विचार था कि ढींगरा दोषी नहीं थे, बल्कि असली दोषी सावरकर थे। लंदन में अपनी गतिविधियों के लिए सावरकर को पहले पेरिस भागना पड़ा और मार्च 1910 में जब वो लंदन लौटे तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अभिनव भारत सोसाइटी की लंदन शाखा ने Bharat में भारतीय क्रांतिकारियों के लिए एक बॉम्ब मैनुअल तैयार किया। सावरकर ने Bharat में वहां के जो क्रांतिकारी थे उनको पिस्टल्स भी भेजी थी। विनायक सावरकर के बड़े भाई गणेश को दोषी ठहराने वाले ब्रिटिश मैजिस्ट्रेट को मारने के लिए इस पिस्टल का इस्तेमाल किया गया था। इस मामले को नासिक कॉन्स्पिरेसी केस कहा जाता है। सावरकर को Bharat वापस लाया जा रहा था, लेकिन जब जहाज फ्रांस में रुका था तो उन्होंने भागने की कोशिश की, पर फ्रेंच पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और दोबारा ब्रिटिश शिप में वापस कर दिया। लंदन में सावरकर के एक्शंस के कारण ही उन्हें वीर कहा जाता है, लेकिन अगर आप उनके एक्शंस का नॉन पार्टीजन तरीके से विश्लेषण करें तो आप निष्कर्ष निकालेंगे कि उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता के एजेंडे को आगे बढ़ाने में बहुत कम भूमिका निभाई। सावरकर ने ढींगरा को एक ब्रिटिश अधिकारी की हत्या के लिए उकसाया, जिसके लिए उन्हें फांसी दी गई। मेरे अनुसार मदन लाल ढींगरा नाथूराम गोडसे के शुरुआती अवतार की तरह थे। सावरकर ने वर्षों तक इंडोक्ट्रिनेट किया, लेकिन उन पर कभी भी कोई आरोप नहीं लगाया गया।
सावरकर ना सिर्फ वीर नहीं थे, जी हाँ वीर नहीं थे, वो तो कायर भी थे, जी हाँ कावर्ड। 1911 में जेल में जाते ही अपनी रिहाई के लिए एक माफीनामा लिखा। इसके बाद 1912, 1914, 16, 18 और अंत में 1920 में दो माफी पत्र। मैं किसी भी क्षमता में सरकार की सेवा करने के लिए तैयार हूं। मैं कहां लौट सकता हूं सिवाय सरकार के दरवाजे पर। बहुत देर हो चुकी है और मैं आखिरी मौका मांग रहा हूं। मैं दृढ़ता से संविधान का पालन करूंगा। ब्रिटिश सत्ता को लिखे उनके पत्रों में इस तरह के बयान आम थे। इन पत्रों से यह स्पष्ट है कि शायद सावरकर जेल जीवन की कठोरता से डर गए थे, या फिर यह भी हो सकता है दोषी ठहराए जाने के लिए उन्होंने जो कुछ भी किया था उसके लिए रिग्रेट था। Bharat में हिंदू दक्षिणपंथी फोर्सेस के पास सावरकर के माफीनामे को जस्टिफाई करने के लिए कुछ नहीं है। कभी-कभी कहते हैं कि गांधी जी ने सावरकर को ये खत लिखने के लिए आ, सजेस्ट किया था। ये बात बिल्कुल झूठी और गलत है। अब आते हैं चौथे पॉइंट पर। क्या सावरकर गांधी हत्याकांड में को कॉन्स्पिरेटर थे? हम सभी जानते हैं कि दिल्ली की ट्रायल कोर्ट ने साजिश में शामिल होने के आरोप से सावरकर को बरी कर दिया था। पत्रकार और लेखक धीरेन्द्र झा ने अपनी किताब गांधीज असैसिन में लिखा है कि गोडसे ने साजिश का एग्जिस्टेंस को पूरी तरह से डिनाई किया। इसके कारण सावरकर सहित कई और बरी हुए। धीरेन्द्र झा के अनुसार 8 नवंबर 1948 को अदालत में पढ़ा गया गोडसे का रिटन स्टेटमेंट केवल उनके द्वारा तैयार नहीं किया गया था, उन्हें किसी विशेषज्ञ से मदद जरूर मिली थी। कई वर्ष बीतने के बाद जब गांधी हत्या की असली कहानी को लेकर विवाद फिर से ट्रिगर हुआ, तब सरकार ने एक जांच आयोग बिठाई थी। कपूर कमीशन की रिपोर्ट 1969 में पेश की गई थी। रिपोर्ट का सबसे इंडिकेटिव पोर्शन ये था, All these facts taken together were destructive of any theory other than the conspiracy to murder by Savarkar and his group. Savarkar के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा सका क्योंकि कपूर कमीशन रिपोर्ट उनकी मृत्यु के तीन साल बाद सरकार को सबमिट किया गया था।
लेकिन उनकी ओर उंगली उठाने के बजाय विभिन्न सरकारों ने उन्हें एक राष्ट्रवादी के रूप में चित्रित किया है। शुरुआत इंदिरा गांधी ने ही कर दी थी। उनकी सरकार ने सावरकर की स्मृति में एक डाक टिकट भी जारी किया था। और अब इस मोदी सरकार ने सावरकर की जयंती पर नए संसद भवन का उद्घाटन करने का फैसला किया। ये इस सरकार के सबसे निंदनीय एक्शंस में से एक है। अपने पूरे राजनीतिक लेखन करियर में सावरकर ने न केवल गांधी और अन्य राष्ट्रीय आंदोलन के दिग्गजों के साथ मतभेद को डिस्प्ले किया, बल्कि उन्होंने उनके खिलाफ घृणा और हिंसा की भी वकालत की। सावरकर की लिखी एसेंशियल्स ऑफ हिंदुत्व 1923 में प्रकाशित हुई थी। ये डिविसिव ट्रीटाइज आज के हिंदू सांप्रदायिक ताकतों का एक तरह से बाइबल है। 2023 इस प्रकाशन का शताब्दी वर्ष है, लेकिन इसके बारे में हम चर्चा अभी नहीं करेंगे, किसी और एपिसोड में सिर्फ उस किताब के बारे में बात करेंगे। सावरकर के इमेजिनेशन का Bharat संविधान में जो Bharat की जो परिकल्पना है उससे समान नहीं है, और इसके बावजूद सावरकर को कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिटिमेसी प्रदान किया गया है इस सरकार द्वारा। ये एक्ट बहुत निंदनीय है। आप क्या कहते हैं? नमस्कार।